आज मैं आप लोगों को इस सेशन में सूफ़ी आन्दोलन के बारे में बताऊँगी तथा साथ ही शिया और सुन्नी जो कि इस्लाम धर्म के दो संप्रदाय हैं, उनके बारे में भी विस्तार से बताऊँगी। चलिए बिना किसी देरी के साथ इस सेशन को शुरू करते हैं। सूफ़ी आन्दोलन की शुरुआत सूफीवाद इस्लाम के अंदर ही एक सूफीवादी आंदोलन के रूप में ईरान से हुआ था। ऐसा माना जाता है कि भारत में सूफीवाद का उदय ग्यारहवीं शताब्दी से लेकर बारहवीं शताब्दी के बीच में हुआ था। भारत में बसने वाला प्रथम सूफी अल उजवारी थे, जिनकी मृत्यु 1089 ईस्वी में हुई थी। सूफी अफगानिस्तान के जरिए भारत में आए थे। सूफियों का मुख्य केंद्र मुल्तान व पंजाब था। सूफी शब्द की उत्पत्ति अरबी भाषा के सफ़ा शब्द से हुई है, जिसका अर्थ है पवित्रता, अर्थात जो लोग आध्यात्मिक रूप से और जिनका विचार या व्यवहार पवित्र है, उन्हें सूफी कहा जाता था। इन सूफी रहस्यवादियों का जन्म इस्लाम के अंतर्गत बहुत पहले हो गया था, जिन्हें बाद में सूफी कहा गया था। सूफी लोग रहस्यवादी व्यक्ति होते थे। वे राजनीतिक व धार्मिक जीवन में आई विकृतियों से दुखी थे। तेरहवीं से चौदहवीं शताब्दी तक यह कश्मीर, बिहार, बंगाल और दक्कन में फैल गया था। सूफ़ी आन्दोलन दो संप्रदायों में विभाजित था। फर्स्ट था शिया और सेकेंड था सुन्नी। इन्हीं दोनों के बीच मतभेद हुआ था, जिसे हम सूफ़ी आन्दोलन के नाम से जानते हैं। इन्हीं दोनों संप्रदायों के मतभेद को दूर करने का सूफ़ी आन्दोलन में प्रयास किया गया है। चलिए अब हम शिया संप्रदाय के बारे में विस्तार से देखते हैं। शिया मुसलमानों का एक संप्रदाय होता है, जो हजरत अली को मोहम्मद साहब का उत्तराधिकारी मानते हैं। मोहम्मद साहब का जन्म 570 ईस्वी में मक्का में हुआ था। 613 ईस्वी में मोहम्मद साहब ने लोगों को अपने ज्ञान का उपदेश देना प्रारंभ कर दिया था। इस्लामी इन्हें पैगंबर साहब के नाम से भी जानते हैं। इनकी मृत्यु के बाद ही शिया और सुन्नी के बीच विवाद प्रारंभ हुआ था। हजरत अली को मानने वाले शिया संप्रदाय के लोगों का कहना है कि हजरत अली मोहम्मद साहब के चचेरे भाई थे, इसीलिए शिया संप्रदाय के लोग यह मानते थे कि हजरत अली ही मोहम्मद साहब के असली उत्तराधिकारी हैं और उन्हें ही खलीफा बनना चाहिए। खलीफा एक राजनीतिक प्रमुख होता था।
चलिए इसके बाद सुन्नी संप्रदाय के मुसलमानों के बारे में देखते हैं। सुन्नी लोग इस्लाम के सबसे बड़े संप्रदाय के रूप में माने जाते हैं। पूरे इस्लाम का सुन्नी संप्रदाय में 90 परसेंट लोग निवास करते थे। सुन्नी शब्द की उत्पत्ति अरबी भाषा से हुई थी, जिसका अर्थ होता है पैगंबर मोहम्मद। इस संप्रदाय में मोहम्मद साहब की मृत्यु के बाद जिन लोगों ने मोहम्मद साहब द्वारा बनाए गए नियमों का पालन किया, वही सुन्नी कहलाए। अब हम लोग शिया और सुन्नियों के बीच हुए विवाद के बारे में बात करेंगे कि किस कारण इन दोनों के मध्य विवाद प्रारंभ हुआ था। फर्स्ट कारण था मोहम्मद साहब का चचेरा भाई होना। शिया लोगों का कहना था कि मोहम्मद साहब ने अपने चचेरे भाई और दामाद अली को इस्लाम का वारिस बनाया है, जबकि सुन्नी लोगों का कहना था कि मोहम्मद साहब ने सिर्फ हजरत अली का ध्यान रखने को कहा है और असली वारिस अबू बकर को होना चाहिए। यही थी शिया और सुन्नी के विवाद की वजह, जिसके कारण सूफ़ी आन्दोलन का उदय हुआ था। चलिए इसी के साथ यह सेशन समाप्त होता है। अगर आप लोगों को मेरा सेशन अच्छा लगा तो ऐसे ही और भी सेशन देखने के लिए मेरे चैनल Historical Story को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।